हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जब आप कंप्यूटर सीखना स्टार्ट करते हैं तो जो भी आप कंप्यूटर में कोर्स करते हैं, कोर्स कंप्लीट करने के बाद उस कोर्स से रिलेटेड आपको प्रोजेक्ट मिलता है। तो उस प्रोजेक्ट को आपको जल्दी और क्वालिटी के साथ बना के देना होता है। तो दोस्तों, जब भी आप कंप्यूटर में कोई भी कोर्स करते हैं तो कोर्स करने के साथ साथ जब तक आप उसके shortcut की याद नहीं करेंगे, आपको कंप्यूटर पर कोई भी प्रोजेक्ट मिल जाए आप जल्दी बना ही नहीं सकते। तो दोस्तों, कंप्यूटर पर जल्दी काम करने के लिए और अच्छे से काम करने के लिए आपको shortcut की याद करना पड़ता है। तो दोस्तों, कंप्यूटर में जितने भी कोर्सेस होते हैं, जैसे basic, Tally, Tally Prime, DTP, Photoshop, CorelDRAW, DCA या फिर ADCA का, इन सभी की जितनी भी shortcut की होती हैं, मैं आगे की वीडियो में आपको मैं सिखाने वाला हूं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा MS Paint के अंदर जितनी भी shortcut की होती है, सभी shortcut की का यूज क्या होता है और कंप्यूटर में हम उस shortcut की का यूज करके कैसे काम करते हैं, तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर सीख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें, ताकि मैं आपके लिए कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक है। दोस्तों, shortcut की बताने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि किसी भी सॉफ्टवेयर की shortcut की सीखने से पहले या shortcut की का यूज करने से पहले उस सॉफ्टवेयर पर कैसे काम किया जाता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसा कि मैं आपको आज सिखाने वाला हूं MS Paint की कंप्लीट shortcut की के बारे में। तो MS Paint की कोई भी shortcut की जो यहाँ पे मैं आपको सिखाऊंगा, shortcut की सीखने से पहले आपको paint के बारे में पता होना चाहिए कि paint में काम कैसे करते हैं, तो तभी आप shortcut की का यूज कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहली shortcut की है कंट्रोल प्लस एन, जिसका काम क्या होता है, create a new blank page. जब आप paint ओपन करते हैं कंप्यूटर में काम करने के लिए, मान लीजिए जो भी पेज था उस पर आपने काम करके उसे सेव कर दिया और आपको एक नया पेज चाहिए, तो एक नया पेज लेने के लिए keyboard से प्रेस करना पड़ता है कंट्रोल प्लस एन। यहाँ पे इसका फोटो भी दिया दोस्तों। न्यू एक बटन है जिसका यूज करके एक नया ब्लैंक पेज लेते हैं paint के अंदर, और जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस एन। यहाँ पे दिया हुआ है एक ओपन का बटन जो इस तरीके से दिखाई देता है। इसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस ओ, और इसका काम क्या होता है दोस्तों, ओपन एग्जिस्टिंग पिक्चर और ड्राइंग। paint के अंदर कोई भी ड्राइंग करके आपने सेव कर दिया या कोई भी फोटो आपके कंप्यूटर में सेव है उसे आप paint में ओपन करना चाहते हैं, तो दोस्तों जो भी एग्जिस्टिंग फाइल होती है आपके कंप्यूटर के अंदर उसे paint में लाने के लिए उसके लिए हम यूज करते हैं कंट्रोल प्लस ओ। यहाँ पे ये दिया हुआ है सेव का बटन, सेव इस तरीके से आपको दिखाई देता है। इसका shortcut की होता है कंट्रोल प्लस एस और इसका जो काम होता है सेव ए न्यू पेज, एक नए पेज को सेव करने के लिए। मान लीजिए आपने paint ओपन किया दोस्तों और उसमें आपने कोई भी ड्राइंग करने के बाद उसे सेव करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे इस बटन पे क्लिक नहीं करना है, सीधा आपको keyboard से प्रेस करना है कंट्रोल प्लस एस, तो आप अपने फाइल को सेव कर सकते हैं इस वाले shortcut की का यूज करके। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है सेव एज।
सेव एज आपका इस तरीके से दिखाई देता है। इसका shortcut की होता है एफ ट्वेल्व और इसका काम क्या होता है दोस्तों, Rename existing page after change. देखिए दोस्तों, paint में एक नए पेज पे काम करने के बाद जब आप उसे सेव कर देते हैं, जब आप उस पेज को दोबारा ओपन करके और उसमें जब आप कुछ चेंज करते हैं दोस्तों, तो चेंज करने के बाद तो उसी पेज को आपको दूसरे नाम से सेव करना हो तो उसके लिए हमें सेव एज करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है एफ ट्वेल्व। यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है प्रिंट का, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस पी और इसका जो काम होता है print your drawing in paint. मान लीजिए आपने paint में कोई काम किया और उसे आप प्रिंट करना चाहते हैं दोस्तों, तो प्रिंट करने के लिए आपको प्रिंट वाले बटन का यूज करना पड़ता है, जिसका shortcut की होता है control plus P. Control plus P press करके आप प्रिंट वाले पेज को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो बटन देख रहे हैं इसे बोलते हैं अंडू, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस जेड और इसका जो काम होता है दोस्तों, go to backward your last actions. यहाँ पे मैंने दोस्तों एक्शंस लिखा हुआ है, मैंने एक्शन नहीं लिखा हुआ है। एक्शंस का मतलब होता है, मान लीजिए आपने paint में कोई काम किया और उसमें कई मिस्टेक हो गए दोस्तों, बहुत सारे मिस्टेक्स हो गए, तो आप वापस से बैक आना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अंडू वाले ऑप्शन का यूज करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस जेड। इसी तरीके से एक बटन होता है रेडो का, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस वाई और इसका जो काम होता है दोस्तों, यहाँ पे दिया हुआ है go to forward your last actions. देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ एक्शंस। एक्शंस मतलब कई बार आपको अगर आगे जाना हो, मान लीजिए दोस्तों आपने कोई मिस्टेक किया और कई बार आप बैक आ गए, दोबारा से अगर आपको आगे की ओर जाना हो तो उसके लिए आपको रेडो वाला ऑप्शन का यूज करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस वाई। यहाँ पे दिया हुआ है कट, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस एक्स और इसका जो काम होता है cut selected part of the picture. M S paint के अंदर जो भी हमने पिक्चर ओपन किया हुआ है, MS Paint के अंदर कोई भी हमने ड्राइंग किया हो या कोई भी पिक्चर हमने ओपन किया हुआ है, उसके बीच में किसी भी एक पार्ट को सिलेक्ट करने के बाद उसे अगर हमें कट करना हो तो उसके लिए हमें यूज करना पड़ता है कट वाले ऑप्शन को, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस एक्स। इसी तरीके से जब भी आप कट करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर दिया हुआ है कि पेस्ट का बटन, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस बी। अगर आपको कट करने के बाद किसी दूसरी जगह पर उस पिक्चर को ले जाना हो तो उसके लिए हमें पेस्ट करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस बी। और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है paste part of the picture after cut. Cut करने के बाद जब आप पेस्ट करेंगे दोस्तों, तो जो भी आपने पार्ट कट किया हुआ है उससे आप किसी दूसरी जगह पर ले जा सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर दिया हुआ है कॉपी, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस सी। इसका काम क्या होता है दोस्तों, copy selected part of the picture. जो भी आपने ड्राइंग या कोई भी पिक्चर आपने paint में ओपन किया हुआ है, किसी भी एक पार्ट को सिलेक्ट करने के बाद उसे आपको कॉपी करना है, तो कॉपी करने की shortcut की होती है कंट्रोल प्लस सी। और कॉपी हमारा इस तरीके से दिखाई देता है। और देखिए दोस्तों, जब भी हम कॉपी करते हैं तो एक जगह से कॉपी करके किसी दूसरी जगह पर ले जाने के लिए आपको पेस्ट भी करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस we, जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था दोस्तों। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है paste Part of the picture after copy. Copy करने के बाद जहां भी आपको उस पार्ट को पेस्ट करना है तो आप पेस्ट कर सकते हैं कंट्रोल प्लस बी से, जो shortcut की होती है पेस्ट की। यहाँ पे अगली shortcut की है ई एस सी, इसका फुल फॉर्म होता है स्केप। ये जो बटन होता है आपका keyboard के अंदर लेफ्ट साइड में टॉप में जो पहला बटन होता है वो होता है हमारा स्केप का, जिसे शॉर्ट में हम बोलते हैं ई एस सी। बटन पे भी लिखा होगा आपका ई एस सी। इसका जो काम होता है cancel selection and close dialog box. देखिए दोस्तों, paint के अंदर किसी भी ड्राइंग या पिक्चर के पार्ट को सिलेक्ट करते हैं तो सिलेक्ट करने के बाद उसे अगर आपको कैंसिल करना हो तो उसके लिए आप स्केप दबा सकते हैं ई एस सी वाले बटन को। और देखिए यहाँ पर दिया हुआ है क्लोज डायलॉग बॉक्स। मान लीजिए किसी पिक्चर को ओपन करने के लिए आपने ओपन डायलॉग बॉक्स को ओपन किया या फिर सेव करने के लिए सेव डायलॉग बॉक्स को ओपन किया, उसे क्लोज करने के लिए भी हम इसके बटन का यूज करते हैं। अगली shortcut की है डिलीट। देखिए दोस्तों, किसी पार्ट को सेट करने के बाद उसे अगर डिलीट करना हो तो उसके लिए हम यूज करते हैं डिलीट की। यहाँ पे देखिए ये दिया हुआ है इरेजर, इसका shortcut की होता है कंट्रोल प्लस प्लस। अगर आपको इरेजर को बड़ा करना हो तो उसके लिए हम यूज करना पड़ता है कंट्रोल प्लस प्लस। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है बिग साइज इरेजर, और यहाँ पे नीचे दिया हुआ है control plus minus. Control plus minus eraser को छोटा करने के लिए यूज करते हैं। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है स्मॉल साइज इरेजर। इसके बाद एक होता है हमारा टेक्स्ट बटन है। जब भी हम टेक्स्ट बटन का यूज करते हैं दोस्तों कोई भी नाम टाइप करने के लिए, तो जब भी हम नाम टाइप करते हैं तो टाइप करते समय किसी भी टेक्स्ट को अगर हमें डार्क करना हो, थोड़ा तिरछा करना हो या फिर अंडरलाइन करना हो, तो यहाँ पे ये सारी इसकी shortcut की दी हुई है। एक बटन होता है बोल्ड, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस बी, और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है बोल्ड सिलेक्टेड टेक्स्ट है, ये आप लोग यूज करते ही होंगे। यहाँ पे दिया हुआ है इटैलिक का बटन है, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस आई, और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है इटैलिक सिलेक्टेड टेक्स्ट है। किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के बाद अगर उसे तिरछा करना हो तो उसके लिए यूज करना पड़ता है हमें इटैलिक, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस आई। ये दिया हुआ है अंडरलाइन है, इसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस यू. इसका जो काम होता है अंडरलाइन सिलेक्टेड टेक्स्ट है। paint में टेक्स्ट वाले बटन का यूज करके जब हम कोई भी टेक्स्ट टाइप करते हैं और उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के बाद उसे अगर हमें अंडरलाइन करना हो तो उसके लिए यूज करना पड़ता है control plus U. Control plus E, इसका जो काम होता है open properties dialog box. M S paint के अंदर जो भी हमारा ड्राइंग एरिया होता है, जो भी हमारा पेज होता है जिसके ऊपर हम ड्राइंग करते हैं दोस्तों, तो उसकी विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, कितने डीपीआई पे हम काम कर रहे हैं, इन सभी चीज़ों को देखने के लिए हमें प्रॉपर्टी डायलॉग बॉक्स को ओपन करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस ई। paint में एक बटन होता है रिसाइज का, तो किसी भी फोटो को या सिलेक्ट किए हुए पार्ट को अगर हमें रिसाइज करना हो तो रिसाइज वाले डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए हमें यूज करना पड़ता है कंट्रोल प्लस डब्लू। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है।
Open resize and skew dialog box है। यहाँ पे दिया हुआ है एफ वन, यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है open paint help. M S paint पे हम जब भी कोई काम करते हैं, किसी भी टूल के बारे में या paint के बारे में अगर हमें कोई हेल्प लेना हो तो उसके लिए हमें keyboard से प्रेस करना पड़ता है एफ वन। यहाँ पे जो फिगर आप देख रहे हैं इसे बोलते हैं फुल स्क्रीन, जिसकी shortcut की होती है एफ इलेवन और इसका जो काम होता है view page in full screen. जो भी हमारा paint ड्राइंग एरिया होता है, जो भी हमारा पेज होता है MS Paint के अंदर है, उस पेज में कोई भी काम करने के बाद अगर हमें उसे फुल स्क्रीन में देखना हो तो उसके लिए हमें फुल स्क्रीन वाले बटन का यूज करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है एफ इलेवन। एक होता है हमारा रूलर से, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से आपका दिखाई देता है। यहाँ पे इसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस आर. इसका जो काम होता है दोस्तों, शो और hide ruler in paint. Paint का जो हमारा पेज होता है उसमें अगर आपको रूलर लगाना हो तो उसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस आर. यहाँ पे दिया हुआ है ग्रिड लाइन से, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस जी और इसका जो काम होता है शो और हाइड ग्रिड लाइन से। देखिए दोस्तों, MS Paint में जिस पेज पे हम काम करते हैं उस वाले पेज में अगर हमें ग्रिड लाइन्स लगाना हो तो उसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस जी। यहाँ पे दिया हुआ है कंट्रोल प्लस पेज अप। इसका जो काम होता है zoom in drawing page. M S paint के अंदर जो भी हमारा ड्राइंग पेज होता है जिसके ऊपर हम ड्राइंग करते हैं उस पेज को अगर हमें जूम इन करना हो तो उसके लिए shortcut की होती है कंट्रोल प्लस पेज अप। इसी तरीके से एक होता है control plus page down. Zoom करने के बाद अगर हमें जूम आउट करना हो यानी कि छोटा करना हो तो उसके लिए हमें shortcut की यूज करना पड़ता है कंट्रोल प्लस पेज डाउन। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है left arrow, right arrow, up arrow और डाउन एरो। आपने देखा होगा keyboard में चार की होती है। तो देखिए दोस्तों, इसका काम क्या होता है। जो हमारा लेफ्ट एरो होता है इसका जो काम होता है move the selection picture left side. M S paint में कोई भी ड्राइंग या किसी भी पिक्चर को ओपन करने के बाद जब आप किसी भी एक पार्ट को सेलेक्ट करते हैं दोस्तों, तो सेलेक्ट करने के बाद उस पार्ट को आपको लेफ्ट साइड में ले जाना हो तो उसके लिए यूज करते हैं लेफ्ट एरो। इसी तरीके से अगर हमें उस पार्ट को राइट की ओर ले जाना हो तो हमें यूज करना पड़ता है राइट एरो। यहाँ पे दिया हुआ अप एरो और यहाँ पे दिया हुआ है डाउन एरो। तो MS Paint में किसी भी पिक्चर या पार्ट को सेट करने के बाद उसे अगर हमें ऊपर की ओर ले जाना हो तो उसके लिए यूज करना पड़ता है अप एरो और नीचे की ओर ले जाना हो तो डाउन एरो। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है। अप एरो का जो काम होता है move the selection picture in up और यहाँ पर डाउन एरो का जो काम होता है move the selection picture in down. इसी तरीके से यहाँ पर नीचे दिया हुआ है अल्ट प्लस एफ फोर। ये हमारा एग्जिट बटन का shortcut की है। इसका जो काम होता है close paint window after save drawing. M S paint में कोई भी काम करने के बाद जब उसे आप सेव कर देते हैं दोस्तों, तो सेव करने के बाद अगर आपको paint वाले विंडो को बंद करना है यानी कि paint बंद करना है आपको, तो उसके लिए हमें एग्जिट वाले ऑप्शन का यूज करना पड़ता है, या फिर आप keyboard से प्रेस कर सकते हैं अल्ट प्लस एफ फोर। इसके बाद यहाँ पर दिया है अल्ट प्लस एफ टेन। देखिए दोस्तों ये क्या होता है, highlight menu and display key tips है।
देखिए देखिए दोस्तों, जब आप paint ओपन करते हैं तो ऊपर में मेनू बार दिया होता है, जैसे फाइल, होम, व्यू और उसके अंदर भी ऑप्शंस होते हैं। तो मेनू बटन को हाईलाइट करने के लिए हम यूज करते हैं अल्ट प्लस एफ फोर और हाईलाइट करने के बाद कौन सी की हमें प्रेस करना है, तो यहाँ पर दिया हुआ है डिस्प्ले की टिप्स से। जब आप हाईलाइट कर देंगे दोस्तों, वहाँ पर आपको फाइल में, होम में या व्यू टैब में जाने के लिए आपको वहाँ पर बटन दिखा देगा कि आपको कौन सा की प्रेस करना है। इसलिए यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे जो अल्ट प्लस एफ टेन जो होता है highlight menu and display key tips से। दोस्तों मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया है कि कोई भी shortcut की अगर आप याद करते हैं या जो भी मैं आपको shortcut की बताऊंगा उसका यूज करने से पहले जिस सॉफ्टवेयर के बारे में आप बता रहा हूं उस पर आपको काम करना आना चाहिए, तभी आप shortcut की का यूज करके आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें, ताकि मैं आपके लिए कंप्यूटर से रिलेटेड या कोई भी वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूँ आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। थैंक्स।